हेलो एविवान और सलाम अलेकम आज मैं आप लोगों की साथ शेयर करने जा रही हूँ एक कैरेट केक की रेसिपी जो की पूरी तरह क्रिस्मस प्लेवर से भरी होगी केक का बैटर बनाना शुरू करें उससे पहले हम इंस्टन बटर मिल्क बनाएंगे जिसके लिए आधा कब दूध में एक चम्मच विनिगर आड़ करके पाँच मिनिट के लिए इसे एक तरफ रख देंगे अब एक मिक्सिंग बाउल में दो अंडे लेंगे इसमें चीनी और वनिला एड़ कर देंगे और इन सारी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे जब तक कि यह अच्छे से क्रीमी ना हो जाए अब इसमें ओइल के साथ हम कुछ स्पाइसस एड़ करेंगे इसमें हैं सिनमन, काडमम और जुंजर पाउडर साथ ही हम थोड़ा सा नमक भी मिला लेंगे और इन सारी चीजों को फिर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब इसमें हम ड्राइ इंग्रिडेंट्स एड़ करेंगे एक कप मैदा, थोड़ा सा बेकिंग सोड़ा और एक चमच बेकिंग पाउडर शुरू में जितने भी वेट इंग्रिडेंट्स हमने मिक्स किये थे वो पूरा प्रसेस आप मिक्सी में या हैंड विस्क के साथ कर सकते हैं अब मैदे को इसमें फोल्ड करने के साथ ही हम तयार बटर मिल्क भी एड़ करते जाएंगे आज की रेसिपी आपको पसंद आती है तो लाइक करें शेयर करें और प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूलें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दें अब इसमें हम मेन इंग्रयडियन mapped на ग्रेटेड एड़ करेंगे यहाँ ग्रेडड के साथ ही हम पूछ राइफ फृर्ट goal भी ऐडका एड़ करेंगे लेकिन उसे ऐसे ही नहीं करना है उसे हम एक चमठ मैंदे के साथ अच्छे से पहले मिला लेंगे और फिर आइड करेंगे ताकि ये पूरी तरह नीचे सिंक ना हो जाए करेंगे करेंगे प्री हीटर अवन में 180 डिग्री पे 40-45 मिनट के लिए या फिर तब तक जब तक कि ये पूरी तरह धन ना हो जाए केक बेक होके ठंडी भी हो गई है आए इसको दिमोल्ड कर लेते हैं अब इसके ऊपर क्रीम या पावडर शुगर डस्ट करके या सुफ ऐसे ही इसे आप इंजॉय कर सकते हैं लेकिन आज मैं एक क्रीम चीज बर्टर क्रीम फ्रॉस्टिंग बना रही हूं जिसके लिए एक कप क्रीम चीज लेंगे और उसमें थोड़ा सा वनिला एड़ करके इ अब इसमें हम आधा कप सॉफन बटर आड़ कर देंगे और क्रीम चीज के साथ अच्छे से विस्ट कर लेंगे अब यह अच्छी से लाइट और फ्लफी हो गये हैं तो इसमें हम एक कप आइसिंग शुगर आड़ कर देंगे चान के मिलाएंगे अब इसको भी क्रीम चीज और बटर के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे क्रीम चीज फ्रॉस्टिंग तैयार है आईए इसको केक के ओपर लगा लेते हैं यह कैंडीड कैरिट है जिससे में केक सजा रही हूँ इसको बनाना बहुत आसान है चीनी लेंगे और सेम कॉंटिटी में पानी मिलाएंगे और उसमें एक कप जूलियंड कैरेट एड़ करके इसे दो मिनट के लिए कोप कर लेंगे अब यह सॉफ्ट हो गया है तो इसे हम एक छलनी में निकाल लेंगे जब इसमें से सारा सिरब निकल जाए तो इसे एक तीशू पेपर पे फैला लीजिए ताकि अच्छे से ड्राइ हो जाए और ठंडी भी हो जाए अब इन कारेट के जूलेंस में से सारा मौश्चर निकल गया है तो इसमें हम थोड़ा साथ चीनी आड़ करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो तैयार है कैंडी इट कारेट कारिश तो फिर मिलने हैं एक और रेसिपी के साथ तब तर ठेक गयर आए